Hello everyone, hello मेरे प्यारे बच्चों, मेरे फ्यूचर डॉक्टर्स और neet ट्वेंटी ट्वेंटी टू के एस्पिरेंट्स। मैं आपका दोस्त और होस्ट डॉक्टर हीरामणि मिश्रा, आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। तो जितने भी गार्जियंस हैं, जितने भी बच्चे हैं, बहुत ढेर सारे गार्जियंस मुझे अप्रोच कर रहे हैं, बहुत ढेर सारे बच्चे मुझे अप्रोच कर रहे हैं। They are raising question again and again, how to fill the application form, how to make the registration about NEET twenty twenty two. तो ये सारी क्वेरीज का सोल्यूशन मैं एक एक करके दे रहा हूँ। मेरे कुछ रिस्पेक्टिव वीडियोस हैं इसके रिगार्डिंग, आप लोग जाके उसे देख सकते हैं Kaushalya Academy Raipur के चैनल में। तो मैं आपका दोस्त और host doctor Hiramani Mishra, Kaushalya academy Raipur से एक बार फिर से आपके सामने हूँ। मतलब neet ट्वेंटी ट्वेंटी टू के रिगार्डिंग कोई इंपॉर्टेंट अपडेट है, बहुत छोटा सा अपडेट है, मैं आपको बता दूँ, ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। तो इसमें दो अपडेट हैं, तो मैं इसके लिए दो अलग अलग मैंने एक छोटे छोटे आप लोगों के लिए वीडियोस बनाए हैं। पहला अपडेट ये है, बहुत ही सिंपल सा है, रिवाइज्ड डेट आई है neet ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए। हम लोग जाके देख सकते हैं इसका अपडेट। ये देखिए, एन टी ए की वेबसाइट पे जाना है और एन टी ए की वेबसाइट में जाके देखना है। ये एक अपडेट आया है हमारे लिए एन टी ए के लिए कि इस सेक्शन के हिसाब से neet की एग्ज़ामिनेशन, यूजी का जो एग्ज़ामिनेशन होने वाला है उसके लिए कुछ एक्सटेंशन आया है। तो क्या एक्सटेंशन है? Examination NEET U G twenty twenty two, last date of receiving application form fifteenth May, ठीक है ना, फिफ्टींथ मई नौ पी एम तक, और फीस पे करने के लिए फिफ्टींथ मई ग्यारह पचास तक। तो इसका मतलब ये डेट जो है ये बढ़ा दी गई है, तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है। लेकिन मैं आपको फिर से कह रहा हूँ, मैंने पहले भी अपने काफ़ी वीडियोस में कहा है, लास्ट डेट का वेट मत करिए। हालांकि जो बच्चे अनफॉर्चुनेटली मिस कर गए होंगे या what ever the issues, कुछ इश्यूज़ की वजह से उन्हें ये जो टाइम मिला है, they can make a smile on their face, ये एक अच्छी बात है। लेकिन please do not getting yourself late ना, रश मत करिए, क्योंकि क्या है, ये गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस हैं, अगर वेबसाइट कहीं हैक हो गई या कुछ हो गया, कहीं ना कहीं सर्वर बहुत हैवी हो जाता है इनिशियल डेट्स और लास्ट डेट्स में, what ever the issues are, आप अपना काम एकदम मस्त कर लीजिए, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, जाना है, रजिस्ट्रेशन करना है और वो लास्ट वास्ट डेट के लिए वेट नहीं करना है। तो जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है, जिन्होंने अभी तक एप्लीकेशन फॉर्म को नहीं भरा है, मिस हो गया है, कुछ भी है, तो वो ये कर सकते हैं। तो आज का वीडियो केवल इस इम्पॉर्टेंट अपडेट के लिए ही है। बाकी अगर आपको कोई क्वेश्चन है, कई बच्चे मुझसे तरह तरह के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, सर कब तक विंडो खुली रहेगी फॉर करेक्शन एंड ऑल। मैंने आपको पहले भी अपने वीडियोस में बताया है कि ज़्यादातर कोशिश करें कि हमें करेक्शन करना ही ना पड़े, लेकिन अगर करेक्शन हो गया, कोई मिस्टेक हो गई, तो पैनिक ना हो साहब, आपको मौका मिलेगा करेक्शन का। आप अपनी लॉगिन आईडी याद रखें, आप अपने पासवर्ड याद रखें, NEET will facilitate you to make the changes in your application forms. But please note down that do not ना, कभी भी कोशिश ही ना करें कि हमको करेक्शन करना पड़े। तो बहुत इत्मीनान से, बहुत सावधानी से फॉर्म भरें। जो बच्चे छत्तीसगढ़ के हैं, रायपुर भिलाई के हैं, वो हमारे ऑफिस में आके भी फॉर्म भर सकते हैं, फैसिलिटी है। जो बच्चे बाहर के हैं वो हमसे कांटेक्ट करके हम ऑनलाइन उनका जूम वीडियो के थ्रू या जैसे भी है, whatever the facility we can provide, we can fill the form. बाकी अगर कोई दिक्कत है तो यूट्यूब में आपका दोस्त और होस्ट मौजूद है, आपका दोस्त मौजूद है, आपका मेंटर मौजूद है, जिसका नाम है हीरामणि मिश्रा, और Kaushalya Academy Raipur आपके लिए ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल है, ठीक है ना, to help you, to facilitate you, to make all the queries clear very much. और एग्ज़ाम के बारे में अगर कोई क्वेरी है, कैसे प्रिपरेशन करें, क्या करें रिगार्डिंग NEET twenty twenty two, आप कमेंट सेक्शन पे आइए और मुझे बताइए। कोई टॉपिक आप चाहते हैं कि सर आप मुझे पढ़ा दीजिए ये टॉपिक, ये टॉपिक आप अपलोड कर दीजिए इसका वीडियो, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन पे आके मुझे बताएं, मैं definitely I will do it for you, ठीक है। तो तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हैं, अपने आप को डिहाइड्रेशन होने से बचाएं, कोशिश करें दिन में ग्यारह से तीन के बीच में ना निकलें, कोशिश करें उस समय क्लास में ही रहें, जहाँ पे हैं वहीं पे रहें, बाहर ना टहलें, क्योंकि यूवी रेडिएशन बहुत ज़्यादा है, गर्मी बहुत ज़्यादा है। हाइड्रेटेड करें अपने आप को और फोकस रहें अपने NEET ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए, ठीक है। तो बस इसी दुआ के साथ मैं आज का अपना ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। बहुत दिनों बाद आप लोगों के साथ इंटरेक्शन हो रहा, I hope आप सब अच्छे हों, मस्त हों। और कोविड नाइन्टीन का भी खतरा पहले की कंपैरिजन में काफ़ी कम हो गया है, बट हमको सावधान रहना है, सचेत रहना है। Kaushalya Academy Raipur हमेशा ये मैसेज कन्वे कर रही है कि आप अभी भी मास्क लगाएं, सैनिटाइजेशन करें, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करें if you can, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक आप सब लोग अपना बहुत ढेर सारा ख्याल रखिए और फोकस रहिए अपने एम पे। नमस्कार।